गिव एन एक्जाम्पल विद जस्टिफिकेशन ऑफ गुरूप जी वूस सेंटर इस नोड जी हमें एक ऐसे गुरूप का उधारन देना है जिसका सेंटर वह खुद नहीं है तो हम यहाँ पर एक गुरूप ले लेते हैं Q8 जो की क्वाटर्णियन गुरूप कहना आता है Q8 जिसके एलिमेंट होते हैं 1-1 1-1 I-I J-J K-K हम इसमें देखते हैं क्या कि इसकी सभी एलिमेंट एक दुसरी के साथ कम्यूट नहीं करते हैं सिर्फ 1 और माइनस 1 जो है सभी एलिमेंट के साथ कम्यूट करते हैं लेकिन बागी एलिमेंट जो हैं सभी एलिमेंट के साथ कम्यूट नहीं करते हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे यहाँ पर सेंटर क्या किसी भी ग्रूप का सेंटर क्या होता है उस ग्रूप के इन एलिमेंट का सेट होता है जो ग्रूप के सभी एलिमेंट के साथ कम्यूट करता है इसलिए चुकि वन और माइनस वन इस ग्रूप के सभी एलिमेंट के साथ कम्यूट करता है इसलिए वन और माइनस वन क्या होगा इस ग्रूप के सेंटर का एक एलिमेंट होगा Since 1 and minus 1 commute with every element of the group therefore they belong to zg but I minus I, J minus J, K and minus K. Do not commute with every element of the group. Therefore, they do not belong to Z, G. So, this group of elements is 1 and minus 1. So, this group of elements is 1 and minus 1. इस तरह से हम क्या देखते हैं कि इसका जो सेंटर रहा हुआ ग्रूप खुद नहीं है. Is not equal to G. हम यहाँ पर इसे दिखा सकते हैं कि किस तरह से 1 और minus 1 कम्यूट करता है सभी elements से. तब से पहले तो हम 1 के साथ minus 1 को ही लेते हैं. 1 into minus 1 is equal to minus 1 into 1 is equal to minus 1. फिर 1 into i is equal to i into 1 is equal to i. इसी तरह से 1 into minus i is equal to minus i into 1 is equal to minus i. इसी तरह से 1 into j is equal to j into 1 is equal to kya होगा? j. फिर 1 into minus j is equal to minus j into 1 is equal to kya होगा? minus j. फिर इसी तरह से 1 into k is equal to k into 1 is equal to k होगा. इसी तरह से यहाँ पर 1 into minus k is equal to minus k into 1 is equal to minus k. जा देख रहे हैं कि हम वन सभी element के साथ group के सभी element के साथ commute कर रहा है इसी तरह से हम minus 1 को भी दिखा सकते हैं minus 1 into 1 is equal to 1 into minus 1 is equal to minus 1 इस तरह से minus 1 into i is equal to i into minus 1 is equal to minus i इसी तरह से minus 1 into minus i is equal to minus i into minus 1 इनकी तरह से तरह से minus 1 into j is equal to j into minus 1 is equal to minus j minus 1 into minus j minus j is equal to minus j into minus 1 is equal to plus j इसी तरह से minus 1 into k is equal to k into minus 1 is equal to minus k इसी तरह से minus 1 into minus k is equal to minus k into minus 1 is equal to plus k इस तरह से हम देखते हैं कि 1 और माइनस 1 जो है ग्रूप के सभी element के साथ commute करते हैं लेकिन बाकी जो element है ये commute नहीं करते हैं क्योंकि अगर हम I, J और K ये I, J, K क्या है? अब यूनिट वेक्टर है तो हम यहाँ पर जैसे I के साथ हमे I के साथ में J को multiply करते हैं तो हमें क्या result मिलेगा? K मिलता है और जदी हम अगर इसे उल्टा करते हैं J into I करते हैं तो हमें क्या result मिलता है? minus K ये तो नहीं इक्वल नहीं है इसलिए I मतलब J के साथ commute नहीं करता इसी तरह से J, K भी जो है गुरूप के सभी element के साथ commute नहीं करेंगे इस आधार पर हम क्या करेंगे? कि यह गुरूप एक ऐसा गुरूप है जिसका center वह खुद नहीं ओके स्ट्वेंट्स नहीं है